लिए जनाब है आजीज कुराशी, देश के तीन राज्जों के राज़पाल रह चुके हैं, किन सरकार में मंद्रीपत तक सभाल चुके हैं, लेकिन एक कारिक्रम में मुसल्मानों को भड़काते नजर आए अजीज कुरेशी ने कहा कॉंग्रेस दफ्तर में मुर्थिया बिठाना और हिंदूत्यू की बात करना डूब मरने की बात है। विवादित बयानों की बोचार करते हुए कुरेशी ने ये भी कह दिया कि यदि उन्हें कॉंग्रेस से निकालना है तो निकाल दिया जाए। फिर उन्होंने मुसल्मानों को भड़काते हुए कहा 22 करोड मुसल्मानों ने चूणिया नहीं पहनी हैं, एक दो करोड मर भी कॉंग्रेस का भी नाम लेते हुए पूर राजिपाल ने कहा मुसल्मान क्यों वोटते आपको, नौकरी आप नहीं देते, पुलिस, सेना, नेवी में नहीं लेते, फिर क्यों मुसल्मान आपको वोटते, कुरेशी ने भड़काओ बयान देते हुए कहा कि देश में 22 करोड म मुसल्मान है और एक-दो करोड मर भी जाएं तो कोई हर्ज नहीं अजीज कुरेशी इस दुरान अपनी ही पार्टी के खिलाब भी उखड़े नजर आए और हिंदुत्व के एजेंडे पर चलने का रोप लगाते हुए इसे दू मरने की बात कही और ने प्रियंका गांधी की नर्मदा पूजा पर भी परोप्च रूप से निशाना साधा। कुरेशी ने कहा कॉंग्रेश के कुछ लोग आज बात करते हैं हिंद दू की यात्रा की जय गंदा मैया जय नर्मदा मैया शर्म की बात है मुझे कोई डर नहीं है निकाल देना पाटी से नहरू के वारिस कॉंग्रेश की लोग आज धार्मिक यात्रा निकालते हैं जय बोल करते हैं गर्व से कहो हिंदू हूँ बोलते हैं कॉंग्रेस दफ्तर में मूर्ती बिठाते हैं डू मरने की बात है बता देंगे अजिस कुरेशी कई बार अपने विवारित बयानों को लेकर चर्चा में रहे हैं करते हैं